नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस चैनल में। आज हम आपसे बात करने जा रहे हैं दोस्तों टी tet के बारे में। Himachal प्रदेश एजुकेशन बोर्ड ने tet की परीक्षा जो निकाल दी है 2020 के लिए, जून के लिए दोस्तों। सो उसमें आप TGT arts, medical, non medical, Shastri, LT, language teacher या फिर जेबीटी Punjabi, उर्दू में जो वो आपका tet का एग्ज़ाम निकला हुआ है दोस्तों। इसको online जो है उसकी एप्लीकेशन सबमिट हो रही है। tet की एग्ज़ाम के लिए APPLICATION FORM आपके सबमिट हो रहे हैं दोस्तों। ये ONLINE APPLICATION FORM 16 जून से स्टार्ट हो गए हैं और ये 6 जुलाई तक जो वो आपकी इसकी लास्ट डेट है दोस्तों। उसकी पेमेंट की डेट है 6 जुलाई 2020 तक आप इसको पेमेंट online ही करेंगे। अब इसमें आप को बता दें दोस्तों कि जो इसका period for online correction in particulars, no correction will be allowed in any particular after this date. So सात सात दो हज़ार बीस से लेकर नौ सात दो हज़ार बीस तक आप करेक्शन होगी, उसके बाद कोई भी आपकी करेक्शन इसमें नहीं हो सकती। सो एडमिट कार्ड जो है वो आपका फोर डे बिफोर एग्ज़ाम आप इसको अपलोड डाउनलोड करेंगे दोस्तों। उसका शेड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन आपको बता दें दोस्तों को जेबीटी tet के लिए जो आपका 26/7/2020 का आपका ये डेट है एग्जामिनेशन की डेट। shastri के लिए भी 26 जुलाई की है। इस तरह से tgt non medical TET के लिए जो आपकी है 2/8/2020 है। लैंग्वेज टीचर के लिए जो है वो 2/8/2020 है। इस तरह से tgt arts TET के लिए जो 8/8/2020 है और tgt medical के लिए भी 8/8/2020 है। Punjabi tet के लिए 9/8/2020 रहेगी और उर्दू tet के लिए 9/8/2020 रहेगी दोस्तों। सो ये एग्ज़ाम की डेट्स आपको बता दें तो ये रहेंगी आपकी। और उसके बाद आपका online इसमें पेमेंट का ऑप्शन है दोस्तों। जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो मेथड ऑफ ONLINE APPLICATION है, प्लस आपका जो है इसमें पेमेंट भी आपकी online ही सबमिट होगी। सो ये सारी instruction आप देख रहे हैं, इनको आप पढ़ सकते हैं फॉर्म भरने से पहले। वैसे इसमें ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशन वाली बात नहीं है दोस्तों, ये नॉर्मल इजी सा फॉर्म है, आपको उसको अपने आप भी फिल कर सकते हैं। सो अब इसको भरने के लिए दोस्तों आपको instruction जैसे आप ये देख रहे हैं, इसमें ONLINE APPLICATION FORM दिया हुआ है और इसमें आपको जो है वो सबसे पहले Aadhar card भरना है, name of candidate, father mother name आपको फिल करना है इस तरह से, और डेट ऑफ बर्थ आपकी, कॉन्टैक्ट मोबाइल नंबर या ईमेल वगैरह आपने उसमें एंटर करना है दोस्तों। उसके साथ ही आपका ये जनरल कैटेगरी या जो भी आपकी कैटेगरी है उसको आप सिलेक्ट करेंगे, कैटेगरी का कॉलम रहेगा। उस तरह सब कैटेगरी का अगर आपके पास ऑप्शन है तो आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज उसमें नन कर सकते हैं।
इसी तरह से उसमें मेल फीमेल का ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपका है। अपेयरिंग स्टेटस, जैसे आपने ऑलरेडी पहले टेट क्लियर किया है तो उसको पास के पास सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम का इसमें अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए अपेयरिंग का आप चूज़ करेंगे। इस तरह से नेशनलिटी आप सेलेक्ट करेंगे। कैंडिडेट्स जो आपका एड्रेस आपने फिल करना उसमें कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों आपके ऑप्शन बने हुए हैं दोस्तों। तो जो अगर आपने दोनों अलग अलग एड्रेस देने हैं तो वो फिल कर सकते हैं। अगर आप दोनों को सेम रखना चाहते हैं तो सेम एड्रेस फिल कर सकते हैं। इस तरह से बोनाफाइड, आप हिमाचली बोनाफाइड हैं तो आप उसको येस नो कर सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट रेवेन्यू या डिवीज़न, सब डिवीज़न के बिलोंग आप किससे करते हैं उसमें वो आप चूज़ करेंगे, ऑप्शन आएगा आपके सामने। फिर उसके बाद थर्ड पॉइंट, थर्टीन पॉइंट पे तो ये सारे ऑप्शन हैं दोस्तों। इस तरह से फोर्टीन पॉइंट पे आपका प्रेफरेंस रिगार्डिंग एग्ज़ाम सेंटर, आप कौन से डिस्ट्रिक्ट में आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं, इस तरह से वो कौन सी सब डिवीज़न में आएगा वो चूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से ये कुछ एक instruction है जिसके बेस पे आप इसको नॉर्मल सा फॉर्म है आप इसको फिल कर सकते हैं। साथ में ही आप अब इसको उसके लिए आपको फॉर्मेलिटीज़ क्या हैं, इसमें आपको बस एक फ़ोटोग्राफ लगानी है आपने। फॉर्म फिल करने के बाद आपको जो है वो फ़ोटोग्राफ लगानी है, उसके साथ ही आपका एक सिग्नेचर आपको उसमें अपलोड करने हैं दोस्तों। सो आप ये देख रहे हैं यहाँ पे फ़ोटो का साइज़ ट्वेंटी के बी से ऊपर नहीं होना चाहिए। इसी तरह से आपका सिग्नेचर जो है वो आपके आप उसमें जो है वो फिफ्टीन के बी से ऊपर नहीं होना चाहिए आपके साइज़ जो आपका फाइल का और जेपीजी फॉर्मेट में रहेगा। सो, इस तरह से आप पेमेंट का instruction देख रहे हैं। नेक्स्ट स्टेप आपका पेमेंट का आएगा। उसके बाद फोटोग्राफ लोड करने के बाद तो उसको आप इंटरनेट बैंकिंग, नेट बैंकिंग या डेबिट क्रेडिट कार्ड से आप उसको यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। तो ये ऑनलाइन पेमेंट रहेगी। सो जैसे ही आप पेमेंट कर देंगे ये आपका स्टेप कंप्लीट होने के बाद लास्ट स्टेप आपका उसको कंफर्मेशन के बाद प्रिंट आउट ले सकते हैं जो भी आपने सबमिट किया फॉर्म। सो एक फॉर्म जो आपका कंफर्मेशन का पेज आपके सामने आ जाएगा लास्ट में। तो ये थी दोस्तों, इस तरह से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। साथ में अब आपको बताते हैं कि आपकी जो पेमेंट की बात रहती है तो जनरल कैटेगरी के लिए जो है वो उसमें आठ सौ रुपया पेमेंट रखी हुई है, फ़ीस इसकी है। और जो O B C, S C, S T या पी एच एच कैंडिडेट हैं वो आपकी उसके लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। तो ये पेमेंट है दोस्तों इस एग्ज़ाम के लिए। सो इस तरह से आप देख रहे हैं ये सारी इंस्ट्रक्शंस आपके सामने हैं। इसमें मिनिमम जो आपकी एलिजिबिलिटी है वो tgt art के लिए बी कॉम या बी ए इस तरह से फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। वन ईयर का बैचलर एजुकेशन का बी एड का डिप्लोमा होना चाहिए या फिर B A B com fifteen forty five percent marks होने चाहिए। Who have passed B Ed up to thirty zero eight two thousand nineteen and fifty percent marks for those who have passed B Ed after thirty eight two thousand nineteen. इस तरह से ये सारी instruction आप देख रहे हैं दोस्तों। और उसके साथ ही सीनियर सेकेंडरी और its equivalent with at least fifty percent marks and four year bachelor in elementary education B L Ed का या आपके पास डिप्लोमा, इस तरह से अदरवाइज सीनियर सेकेंडरी और its equivalent with fifty percent marks and four year B Ed B A B Ed. तो इस तरह से आप देख रहे हैं, या फिर आप इसके क्वालिफिकेशन आपकी B A B com with at least fifty percent marks, one year bachelor in education B Ed special education. So ये सारी क्वालिफिकेशन आप देख रहे हैं ये tgt arts के लिए। इस तरह से tgt non medical के भी दे रखी है सारी आपकी। सो <clears throat> इस तरह से tgt medical के लिए सारी instruction आप देख रहे हैं। Shastri के लिए भी आपकी है, Shastri with at least fifty percent marks for an from an institution university required by S P government की चाहिए ये। इस तरह से लैंग्वेज टीचर है आपका B A with Hindi as an elective subject and two year diploma in elementary education by whichever name known, या फिर B A with at least fifty percent Hindi as an elective subject and one year bachelor in education B Ed. तो इस तरह से ये सारी आप instruction देख रहे हैं, ये क्वालिफिकेशन की डिटेल है दोस्तों बी ए। और जूनियर बेसिक ट्रेनिंग के लिए, जेबीटी ट्रेनिंग के लिए ये दे रखी है क्वालिफिकेशन। इस बेस पे आप Punjabi लैंग्वेज के लिए ये सारी एजुकेशन आप क्वालिफिकेशन आपकी बस होनी ज़रूरी है इसमें से कोई भी। उर्दू लैंग्वेज के लिए ये देखिए आपके सामने है ये सारी। अब देखते हैं दोस्तों कि फाइव परसेंट जो अब आपको relaxation up to five percent education qualification and also in minimum qualifying marks for TET to the candidate belonging to S C S T O B C B H S category of Himachal Pradesh. So इसमें ये एक बेनिफिट रहेगा उन कैंडिडेट के लिए फाइव परसेंट जो अब आपको रिलैक्सेशन इसमें मिल जाएगी आपकी। सो, इस तरह से ये आप देख रहे हैं सारा दे रखा है इसमें। अब structure of education elementary test का ये देख रखा है इसमें, ये सारी instruction है सारी, इसको आप पढ़ सकते हैं। इसकी फाइल आपको इस वीडियो में इसकी अटैचमेंट मिल जाएगी, आप डाउनलोड करके इसको स्टडी कर सकते हैं दोस्तों। ये सारी आप देख रहे हैं ये instruction सारी, कैसे कौन से आपको टेस्ट कैसे आएंगे, वैरायटी अपीयरेंस, इस तरह से एज लिमिट की बात करें तो इसमें there is no upper age limit for apply TET as age criteria are considered by the appointing authority at the time of appointment as per R and P rules.
सो, ये है एग्जामिनेशन सेंटर 2020 के लिए आपकी, जिसमें रेवेन्यू सब डिवीज़न बाई ये कोड दे रखे हैं दोस्तों। इस तरह से ये अलग अलग लिस्ट दे रखी है आपको एग्जामिनेशन सेंटर की। तो ये सारी instruction आप देख रहे हैं इस तरह से एडमिट कार्ड के बारे में बता रखा है ये। तो ये सारी instruction आप चेक कर सकते हैं दोस्तों, इसको आप स्टडी कर सकते हैं प्रॉपर। और इस तरह से ये देख रहे हैं आपका एग्जामिनेशन के लिए ये पैटर्न बताया हुआ है, कैसे आप क्वेश्चन पेपर आएगा आपको। तो ये थी instruction दोस्तों जो आपकी tet TEACHER ELIGIBILITY TEST के लिए जो Himachal प्रदेश बोर्ड द्वारा निकाली गई हैं। तो जो कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड हैं, पेयर करना चाहते हैं, तो उनके लिए एक सुनहरा मौका है, तो आप इस टेस्ट को अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। तो इस टेस्ट की आपको डेट फिर से बता दें, ये डेट जो है वो 16 जून से स्टार्ट हो चुकी है online एप्लीकेशंस, और ये सिक्स्थ जुलाई तक जो है वो आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो रही है दोस्तों। तो ये online प्रोसीजर है और ये वेरी बहुत ही सिंपल फॉर्म है। और इसमें जो है वो आपको बता दिया कि ज़्यादा कोई फॉर्मेलिटीज़ की नहीं है, आपके पास आधार नंबर होना चाहिए, प्लस आपका जो है वो एक फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड होगा दोस्तों। बाकी आपकी इन्फॉर्मेशन जो आप नॉर्मल है वो आपको बताते हैं। अब आपको बताते हैं कि ये hp board की साइट में आपने कैसे इसको जाना है। अब यहाँ पे आप hpbose.org को सिलेक्ट करेंगे तो ये साइट आपकी खुल जाएगी। इस तरह से ये यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है सी C E T and vacancies. तो दोस्तों आप इसको क्लिक करेंगे, यहाँ पे tet जून 2020 के लिए आप देख रहे हैं, इसको क्लिक करेंगे तो ये सारी आपके सामने स्क्रीन ओपन हो गई है। यहाँ पे ये TEACHER ELIGIBILITY TEST जून 2020 की एक instruction आपके सामने दिखा रहा है। ये important instruction guidelines to the candidates, ये सारी आप स्टडी कर सकते हैं, इसमें दे रखा है। जो हम आपको आपने हमने आपको पहले बताया वो सारी instruction यहाँ पे भी दे रखी है दोस्तों। तो ये जैसे दे रखा है, ये देखिए फीस के बारे में है ये सारा, इस तरह से एडमिट कार्ड के बारे में है ये सारा, और ये स्टेप्स दे रखे हैं कैसे आपने फॉर्मेलिटीज़ भरनी है। तो दोस्तों इसमें क्या है कि सबसे पहले तो आपको अपने आप को रजिस्टर करना है, तो ये रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है। अगर आपने पूरी instruction या prospectus डाउनलोड करना है तो यहाँ से आप उसको डाउनलोड करके स्टडी कर सकते हैं। अ, सबसे पहले जो है वो आप यहाँ पे आएंगे, online application जो भरेंगे तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फर्स्ट टाइम आपने अगर रजिस्टर करना है तो उसके लिए आप जो है वो यहाँ पे रजिस्टर कर देंगे। सो न्यू एप्लीकेशन के लिए आपको रजिस्टर करना है, जैसे आपको बताया हमने। इसी तरह से ये आपकी रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म आ जाएगा और यहाँ पे आपसे ये आधार नंबर जो आपने आपको पहले ही भी डिस्कस किया है, ये सारे कॉलम आपके सामने बने हुए हैं।
तो यहाँ पे आप भरते जाएंगे इस तरह से, ये फॉर्मेलिटीज़ जो आपकी फॉर्म है वो सारी आपको देंगे। ये कौन से आपने अप्लाई करना है tet के लिए, जो arts, non medical, medical, Shastri, LT या जेबीटी, उर्दू या संस्कृत, Punjabi जो है shastri सॉरी। तो इस तरह से ये सारी आप चेक कर सकते हैं जो भी आपको चाहिए। इस तरह से name, father name, and category, general, ये सारे कॉलम जो आपको डिस्कस हमने पहले किए सारे इस तरह से ये बने हुए हैं। इस तरह से जैसे आप इसको फिल करके सेव कर देंगे तो आपके सामने एक एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा। सो एप्लीकेशन नंबर आने के बाद जो है वो आपने फिर से इसके मेन पेज पे जाना है आपने दोस्तों, और उसके बाद जो है वो आपको यहाँ पे आप अप्लाई करेंगे द्वारा तो उसको tet के लिए फिर आपको लॉगिन करना पड़ेगा, सो साइन इन करना पड़ेगा क्योंकि आप रजिस्टर हो चुके हैं। रजिस्टर होने के बाद आपके पास एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा। एप्लीकेशन नंबर आने के बाद साइन इन करेंगे और साइन इन में जो एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पे अपने कंडीशन को यहाँ पे क्लिक करना है, साइन इन करेंगे, यहाँ पे लॉगिन आ जाएगा। एप्लीकेशन नंबर आपको डालना पड़ेगा एंड उसके साथ ही यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालनी पड़ेगी। सो जैसे हमने यहाँ पे एक फॉर्म भरा है जिसकी ये डेट है और ये एप्लीकेशन नंबर है। सो आपको बता दें जैसे उसके बाद ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा और इस कोड को आप जैसे ही यहाँ पे डालेंगे सो ये आपका एप्लीकेशन जो है वो यहाँ पे खुल जाएगी। सो दोस्तों अभी आपको बता दें कि इसमें हमने ये फॉर्म आपको ये ऑलरेडी पहले भर दिया है, तो इसमें ये फॉर्म अभी तक देखिए स्टेप वन में हमने ये फॉर्म जो आपका पहले भरा था वो आ जाएगा, जो हमने रजिस्ट्रेशन किया था। स्टेप टू में अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर, तो इस तरह से यहाँ पे आपका फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड हो जाएंगे। उसके बाद ऑनलाइन पेमेंट रहेगी और साथ में जो अब आपका पेमेंट होने के बाद आपका एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट हो जाएगा। तो आप ये एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे और इसके साथ ही आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो यहाँ पे आ जाएगा। सो ये आप अपने पास सेव कर सकते हैं, इसको रख सकते हैं आप इसके फर्दर यूज़ के लिए, ताकि जैसे आपको इसमें एप्लीकेशन नंबर दे रखा है आप इसको चेक कर सकते हैं। जो आपके पास एप्लीकेशन नंबर आप फॉर्म आएगा tet के लिए वो इस तरह से होगा और डाउनलोड हो जाएगा, उसको आप ओपन करके चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से ये फॉर्म हमने लोड कर रखा है, ये सेव किया है, इसका एप्लीकेशन नंबर आप इसको नोट कर सकते हैं, इसको सेव कर सकते हैं। तो इस तरह से जब आपका अपना जब दोबारा आपने इसको एडमिट कार्ड के लिए यूज़ करना है तो आपका फिर से वो यहाँ पे ऑप्शन आएगा एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए। तो यही आपका यूज़र नेम, एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ जो आपका, इससे ही आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं एडमिट कार्ड को जब एग्ज़ाम होगा। सो इस तरह से दोस्तों ये थी जानकारी हमारी tet के बारे में। सो आ, अब आप जल्दी से जल्दी इस फॉर्म को अप्लाई कर दीजिए जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं। सो अगर आप इस चैनल पे नए जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे।
और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you very much. जय हिंद।